मेरा नाम है Rajat and you are watching India's number one Hindi gay story channel.
दोस्तों, कहानी को शुरू करने से पहले आप सभी लोग लाइक बटन को दबा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को कहीं ना कहीं शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। गर्मियों के दिन थे। सूरज आसमान से आग बरसा रहा था। गाँव में चारों तरफ़ फ़सल लहलहा रही थी और ठाकुर साहब के खेत से एक बीज भी ना फूटा था। खेत तो उनका वैसे बड़ा उपजाऊ था, पर बरसों से किसी ने उस पर जुताई नहीं करी थी। ठाकुर साहब ने अपने खेत की जुताई के लिए अमन को बुलाया था, जो अपनी मेहनत और ताकत के लिए पूरे गाँव में मशहूर था। उसने बड़े बड़े लोगों के खेतों को जोत रखा था। अमन जब अपना हल चलाता था तो हर किसी का ध्यान उसकी ओर खिंचा चला आता था, क्योंकि वो पसीने में तर बतर होकर भी पूरी लगन से जुताई करता था। अमन 25 साल का एक नौजवान था। शरीर उसका एकदम मज़बूत था, मानो वो जिम जाता हो, पर मेहनत कर कर के उसने अपने शरीर को बहुत आकर्षक बना लिया था। उसकी काली चमकती आँखें, घने काले बाल और उसका गोरा रंग, उसकी छाती पे वो हल्के हल्के से बाल सबको अपनी ओर खींचते थे। सब कहते थे कि उसमें कुछ ऐसी ताकत है कि वो किसी भी खेत की अच्छे से जुताई करता है और जब वो हल चलाता है तो मानो मिट्टी उसे इशारे करती हो और उसके आगे बिछ जाती हो। उसकी मेहनत को देखकर लोग कहते, अमन जैसा हल कौन चलाएगा भला? उसके शरीर पर पसीने की बूंदें मोतियों जैसी चमकती थीं। काम के समय वो बिना शर्ट के खेत में उतरता और यही नज़ारा ठाकुर साहब के बेटे राहुल को बार बार खेतों की ओर खींच लाता था। राहुल, जो कि पला बड़ा तो गाँव में था, पर कुछ समय से शहर में रह रहा था और अभी कुछ दिन पहले ही वो गाँव में लौट कर आया था। शहर की भागदौड़ भरी लाइफ से दूर वो गाँव की ठंडी हवा में सुकून ढूंढता था, लेकिन उसे असली बेचैनी तब महसूस हुई जब उसने पहली बार अमन को खेत में जुताई करते देखा।
अमन का मेहनत करता हुआ शरीर, उसकी मसल्स और उसकी हर मूवमेंट राहुल के लिए तो मानो किसी पिक्चर को देखने के जैसा था। राहुल पूरी तरह से अमन को देखते हुए खो जाता था। राहुल को सबसे ज़्यादा अमन की आँखें पसंद थीं, क्योंकि उसे ऐसा लगता था मानो उसकी आँखें हज़ारों सपने बुने बैठी हैं और बस किसी के इंतज़ार में हैं जो उन सपनों को पूरा कर दे। अमन को देखते देखते राहुल के मन में अजीब ख्याल जागने लगे। वो अक्सर खिड़की से देखता कि अमन खेत में कैसे पसीना बहा रहा है। एक दिन उसने खेत में जाकर करीब से देखने का फैसला कर लिया। राहुल अपने घर के ऐशो आराम छोड़ तपती धूप में खेत की ओर चल पड़ा। अमन हल चला रहा था और जुताई कर रहा था। मिट्टी की महक हवा में घुली हुई थी। अमन ने राहुल को आते देखा, मगर सर झुकाकर जुताई में लगा रहा। पसीने से तरबतर शरीर पर मिट्टी के कण चिपके हुए थे और उसके दमकते शरीर को देखकर राहुल की धड़कनें तेज और तेज हो गईं। तुम रोज ऐसे ही मेहनत करते हो? राहुल ने हल्का सा मुस्कुराते हुए पूछा। अमन ने सिर उठाकर राहुल की ओर देखा और हल्की मुस्कान के साथ बोला, हाँ साहब, मिट्टी में मेहनत करने से ही तो सोना उगता है। राहुल ने कुछ देर उसे निहारते हुए और कहा, तुम बहुत अच्छा काम करते हो। पता नहीं क्यों, लेकिन तुम्हें देखकर अजीब सा लगता है, जैसे इस मिट्टी से मेरा भी कुछ रिश्ता जुड़ रहा हो। अमन ने राहुल की आँखों में कुछ तलाशा, पर शब्दों में कुछ नहीं कहा। वो बस अपने काम में जुता रहा, लगातार खेत की जुताई करता रहा। लेकिन राहुल की नज़रों की गर्मी ने उसे बेचैन कर दिया था। राहुल वहीं खाट पर बैठा पेड़ के नीचे लगातार अमन को देख रहा था और अमन चुप चुप कर देख पा रहा था कि राहुल उसे घूरे जा रहा है। अमन जानकर अब तो खेत में ज़ोर ज़ोर से हल चला रहा था और राहुल बुरी तरह से पागल हुआ जा रहा था।
उस दिन के बाद से अब तो राहुल हर रोज सुबह सुबह खेत में पहुँच जाता। वो अमन को काम करते हुए देखता कभी कभी मदद के बहाने उसके पास जाता, कभी उसके हाथों को छूता तो कभी उसके कंधों को। दोनों के बीच बातचीत शुरू हो गई थी। अमन का सीधापन और राहुल का अपनापन धीरे धीरे दोनों के दिलों में घर करने लगा था। एक शाम काम खत्म हुआ। अमन पूरी तरह से थक चुका था और पसीने में तरबतर था। उसने राहुल से बोला कि क्या वो उसका हल धुला देगा? राहुल ने हाँ कर दिया। अमन ने अपने हल को राहुल के सामने किया और राहुल ने पानी डाला उस पर। अमन ने रगड़ रगड़ के हल को साफ किया, उस पर लगी हुई सारी मिट्टी छुटा दी। राहुल ने उसके कंधे पर हाथ रखा और कहा, तुम्हारे साथ वक्त बिताना अच्छा लगता है, शायद तुमसे दूर नहीं रह पाऊंगा। अमन ने आहिस्ता से राहुल की ओर देखा। उसकी आंखों में हिचक साफ दिख रही थी, लेकिन एक गहरा एहसास भी था। उसने धीरे से कहा, साहब, ये दुनिया समझेगी नहीं वो जो आप चाहते हैं। राहुल बोला, क्या चाहता हूं मैं, क्या तुम समझ गए? अमन बोला, हाँ साहब, समझ तो मैं कब से गया हूँ। जो आप मुझे दिन भर यूं ही टकटकी लगाकर देखते हैं, तो इतना तो मुझे भी अंदाज़ा है कि आप मुझसे क्या चाहते हैं। जो आप चाहते हैं साहब, वो मैं आपको दे दूंगा, पर उसके बाद उससे ज़्यादा कुछ नहीं हो पाएगा। राहुल बोला, तुम शायद गलत समझ रहे हो। मैं तुमसे ऐसा वैसा कुछ नहीं चाहता। मैं तुम्हारा साथ चाहता हूं, वो भी हमेशा के लिए। समझ पा रहे हो? मेरे दिल में जो है वो जुबां पर है। क्या तुम साथ निभा पाओगे? अमन ने कहा, साहब, अगर आपके पिताजी को पता चल गया तो वो मुझे कच्चा खा जाएंगे। किसी को पता भी नहीं चलेगा मेरे साथ क्या हुआ, क्योंकि उन्होंने मुझे अपने खेत की जुताई करने रखा था। और अगर अब मैं उनके ही खेत की फसल खा लूंगा तो कैसे चलेगा? राहुल बोला, तुम इतना डरते क्यों हो? इतना क्यों सोचते हो? उनको कौन सा पता चलने वाला है? और जब तक पता चलेगा, हम कौन सा इस गांव में रुकने वाले हैं।
उस दिन के बाद से राहुल और अमन का रिश्ता गहरा हो गया। खेत में काम करने के बहाने दोनों अब ज़्यादा वक्त साथ बिताने लगे। शाम में राहुल अमन का हल धुलाता और अमन पानी राहुल के ऊपर फेंक देता। दोनों खेत में मिट्टी में लथपथ हो जाते, एक दूसरे से लौटते लौटते एक दूसरे के साथ जी भर के मस्ती करते और फिर ट्यूबवेल पर दोनों नहाते। कभी अमन राहुल की गोद में होता तो कभी राहुल अमन की गोद में। दोनों एक दूसरे के बदन को रगड़ रगड़ के साफ करते और एक दूसरे की आंखों में खो से जाते। राहुल अब सिर्फ अमन को देखने नहीं, बल्कि उसके साथ मेहनत करने जाता था। दोनों की दोस्ती प्यार में बदल चुकी थी। एक रात चांद की रोशनी में दोनों रात में खेत की रखवाली कर रहे थे। अमन ने राहुल की तरफ देखा और कहा, तुम्हारे आने से ये खेत और भी खास हो गया। जब तुम मेरे पास होते हो तो हल चलाना भी आसान लगता है। राहुल ने अमन का हाथ थामते हुए कहा, तुम्हारे बिना अब मेरा कोई नहीं, तुम मेरी पूरी दुनिया हो। वैसे अगर तुम चाहो तो मेरे खेत की भी जुताई कर सकते हो। अमन ने राहुल की तरफ देखा और बोला, क्यों नहीं, अगर तुम चाहो तो अभी कर सकता हूँ। राहुल ने हाँ कर दिया। अमन ने हल निकाला और राहुल के खेत पर पानी की छींटें मारी। खेत को हल्का सा नम किया ताकि उसमें हल चल सके। उसके बाद उसने अपने हल पर पानी डाला, गीला किया उसे और राहुल के खेत पर हल चलाने लगा। उसने राहुल के खेत को बहुत अच्छे से जोता और उसके बाद दोनों पूरी तरह से थक गए। अमन ने राहुल से कहा, तुम्हारे खेत पर इतने सालों से हल क्यों नहीं चला था? राहुल बोला, जब मैं छोटा था तब पिताजी ने यह खेत मेरे नाम कर दिया था और उसके बाद से कभी किसी ने इस खेत की ओर देखा ही नहीं। सबको लगा कि ये मेरे नाम का खेत है तो इस पर बड़े होकर मैं ही किसानी करूँगा, पर मैं कभी कर नहीं पाया। और देखो ना, आज तुम्हारी मदद से इस खेत की जुताई कर दी है। कल बीज बो देंगे और जब फसल तैयार होगी तो पिताजी बड़े खुश होंगे।
दोनों लड़के थक कर राहुल के खेत पर ही सो गए। सुबह जब आँख खुली तो एक दूजे की बाहों में थे। खेत की मिट्टी की महक और उनके पसीने की खुशबू आपस में मिल चुकी थी। एक नई दुनिया बन चुकी थी उनके लिए। राहुल शहर को जाने वाला था। उसने अमन से भी कहा कि साथ चलो, पर अमन ने कहा, मैं अभी साथ नहीं चल सकता, कुछ दिनों के बाद आऊँगा। राहुल ने कहा, कोई बात नहीं, पर जब तक है तब तक खेत में जुताई तो कर ही सकते हैं। उसके बाद राहुल और अमन ने मिलकर खेत में बहुत जुताई करी, अच्छे से जुताई करी। फसल के बीज हर रोज बोए, धीरे धीरे थोड़े थोड़े करके। और अंत में जब राहुल शहर चला गया तो उसके बाद राहुल के खेत की फसल बहुत अच्छे से तैयार हुई, जिसे देखकर राहुल के पिताजी बड़ा खुश हुए। उन्होंने अमन से पूछा कि इस खेत की जुताई किसने की? तब अमन ने बताया कि उसने और राहुल ने मिलके इस खेत की जुताई की। राहुल के पिताजी बड़ा खुश हुए और उन्होंने अमन के सर पे चढ़ा हुआ सारा कर्जा माफ़ कर दिया और अमन से बोले, जा, तेरा सारा कर्जा माफ़। तूने मेरे बेटे के खेत की जुताई की और क्या जुताई की है, बढ़िया फसल तैयार हुई है। इस फसल से तो बहुत अच्छा मुनाफा आएगा। आज से तेरे सारे कर्जे माफ़, और तूने जिससे कर्जे ले रखे हैं उनका भी टेंशन मत ले, मैं उनके भी कर्जे सारे चुका दूंगा। अमन ये सुनकर बड़ा खुश हुआ कि उसके सर की सारी चिंताएं दूर हो गईं। राहुल को जब ये बात पता चली तो वो बड़ा खुश हुआ। उसने अमन से कहा, तुम यार अब शहर आ भी जाओ, कब तक हम यूं ही फ़ोन पर बात करते रहेंगे। अमन ने राहुल से कहा, ठीक है, मैं शहर आता हूँ। अमन अपने माँ बाप को गांव में छोड़कर शहर को चला आया। यहाँ राहुल ने अमन की जॉब लगवा दी, क्योंकि अमन भी बारहवीं पास तो था ही। उसके बाद दोनों लड़के यूं ही साथ रहने लगे। उनके बीच का प्यार पनपता गया, बढ़ता गया और उन्होंने कभी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा। माना राहुल के घर वाले उसको शादी के लिए परेशान कर रहे थे, पर राहुल भी कम नहीं था। उसने उनको सीधे बोल दिया कि उसे शादी करनी ही नहीं है, चाहे अब जो भी हो जाए। वो जानता था कि वो अपने और अमन के रिश्ते के बारे में बता नहीं सकता, क्योंकि अगर बताया तो उसके पिताजी अमन की ज़िंदगी दुश्वार कर देंगे। इसलिए वो दोनों हमेशा साथ तो रहे, पर किसी को अपने रिश्ते के बारे में नहीं बताया। कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।